Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग फेयर एंड फेस्टिवल से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन का रिवीजन करने वाले हैं जो कि एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। मतलब समझिए आपकी ये सब क्वेश्चन जो है ना एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है और बहुत बार ये सब क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो टोटल थर्टी क्वेश्चंस हैं। तो फिर आप कमेंट करके बताएंगे एक सीरियस स्टूडेंट्स की तरह कि आपको आउट ऑफ थर्टी जो है वो कितना स्कोर आया है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि त्रिशूर पूरम फेस्टिवल ये किस राज्य में मनाया जाता है? त्रिशूर पूरम उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो जैसा कि आप जानते होंगे, बहुत लोगों को इसका आंसर मालूम होगा कि केरल होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मी दम मीफी। मी दम मेफी जो फेस्टिवल है ये किस राज्य में मनाया जाता है बहुत ही धूमधाम से? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? मी दम मेफी जो है ये असम का फेस्टिवल है। ठीक है, असम का सबसे मतलब पॉपुलर फेस्टिवल तो आप जानते ही हैं बिहू। बिहू डांस भी है और फेस्टिवल भी है, मतलब डांस फेस्टिवल एक तरह से आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है मांडो फेस्टिवल। ये भारत के किस राज्य से संबंधित है मांडो फेस्टिवल? ये भी बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, तो आप जानते होंगे कि गोवा का ये इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है मांडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है गोंचा फेस्टिवल। तो वो कौन सा राज्य है जहां पर गोंचा महोत्सव जो है ये मनाया जाता है? गोंचा फेस्टिवल जो है ये छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। तो जिनका भी आंसर छत्तीसगढ़ आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है कजली तीज भारत के किस राज्य का सांस्कृतिक त्यौहार है? ठीक है, कजली तीज तो आप क्या कहेंगे? राजस्थान। ओके, राजस्थान का इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन सा त्यौहार राजस्थान राज्य से जुड़ा हुआ है? मतलब राजस्थान में ये बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? बूंदी उत्सव। तो जिनका भी आंसर आ रहा है ये बूंदी उत्सव ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है। ओके, बोनालू फेस्टिवल के बारे में तो आप जानते होंगे कि बोनालू कहाँ का है, तो तेलंगाना राज्य का है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए ओनम। ओनम भारत में डैश राज्य में उत्पत्ति के साथ एक वार्षिक त्यौहार है, एनुअल फेस्टिवल है ओनम। तो क्या होगा? केरल होगा करेक्ट आंसर। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है आप लोगों का। अभी आगे देखते हैं क्या होता है। भारत के किस राज्य में नट्यांजलि उत्सव मनाया जाता है? तो वो कौन सा राज्य है जहां पर नट्यांजलि उत्सव मनाया जाता है? तो आप बहुत प्रेम पूर्वक कहेंगे तमिलनाडु में मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है सागा दावा या ट्रिपल ब्लेस्ड फेस्टिवल भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? सागा दावा या ट्रिपल ब्लेस्ड फेस्टिवल भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो आप लोग क्या कहेंगे? राइट आंसर होगा सिक्किम। ओके, सिक्किम में मनाया जाता है। नेक्स्ट है पोंगल भारत के किस राज्य का फसल उत्सव है? पोंगल जो है ये हार्वेस्ट फेस्टिवल है और किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु होगा बिल्कुल सही जवाब। ओके, नेक्स्ट है चापचरकुट उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? चापचरकुट उत्सव, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मिजोरम हो जाएगा। नेक्स्ट है निशा गांधी उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? निशा गांधी उत्सव जो है ये केरल राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट है कोणार्क नृत्य उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो आप बहुत ही अच्छे से जानते हैं कि कोणार्क नृत्य उत्सव जो है ये ओडिशा में मनाया जाता है। नेक्स्ट है गोंची फेस्टिवल, गोंची त्यौहार प्रमुख रूप से किस राज्य में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है? तो गोंची त्यौहार जो है हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुदुंग लेम महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? ठीक है, कुंदंग लेम फेस्टिवल, ओके, कुंदंग लेम फेस्टिवल जो है ये मुख्य रूप से नागालैंड में मनाया जाता है। अब ये क्वेश्चन नंबर 15 में मुझे लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हुए होंगे, ठीक है, तो नागालैंड आप याद कर लेंगे, Kundang Lem festival. Next next question है सेंक्रेनई फेस्टिवल ये किस राज्य में मनाया जाता है? ओके, तो ये फेस्टिवल नागालैंड में ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है बाली यात्रा किस राज्य का एक सांस्कृतिक त्यौहार है? ये जो बलि यात्रा है, देखिए बलि यात्रा, रथ यात्रा है ना, ये सब ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है Wangala festival. Okay, Wangala festival, Wangala उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? मेघालय राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट है सिग्मो उत्सव भारत, सिग्मो उत्सव के दौरान गोवा का कौन सा पारंपरिक नृत्य किया जाता है? तो देखिए सिग्मो फेस्टिवल जो है ये कहाँ का फेस्टिवल है? गोवा का फेस्टिवल है। और इस टाइम पे कौन सा नृत्य किया जाता है? तो मोरलेम फेस्टिवल, मोरलेम डांस किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हॉर्नबिल उत्सव भारत के किस राज्य से संबंधित है? हॉर्नबिल उत्सव तो आप क्या कहेंगे? नागालैंड कहेंगे। नेक्स्ट है चौपाख्या महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है?
ओके, तो ये जो है ये उत्तराखंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार अगस्त सितंबर में फसल के मौसम के मौसम का जश्न मनाता है? तो ये ओनम, ओनम फेस्टिवल होगा। नेक्स्ट है गंगौर, ये किस राज्य में प्रमुख रूप से मनाया जाता है गंगौर? तो गंगौर जो है वो राजस्थान का फेस्टिवल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार गुवाहाटी के कामाख्या मंदिर से जुड़ा है? तो वो कौन सा त्यौहार है जो गुवाहाटी के कामाख्या मंदिर से जुड़ा है? तो अंबुबाची फेस्टिवल। नेक्स्ट है हम्पी डांस फेस्टिवल, ये किस राज्य में मनाया जाता है? हम्पी डांस फेस्टिवल कर्नाटक का फेस्टिवल है। नेक्स्ट है लोसर फेस्टिवल, ये किस राज्य में मनाया जाता है? लोसर फेस्टिवल लद्दाख का फेस्टिवल है। ठीक है, सलहेस का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? सलहेस का त्यौहार बिहार राज्य में मनाया जाता है। बथुकामा उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? बथुकामा उत्सव जो है ये तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। लाई हरोबा फेस्टिवल, ओके, इसको किस राज्य में मनाते हैं? मणिपुर में। नेक्स्ट है बिस्वा और फुलाइच, ये जो कल्चरल फेस्टिवल है ये किस राज्य से जुड़ा हुआ है? तो ये हिमाचल प्रदेश से जुड़ा हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये जो थर्टी क्वेश्चन मैंने आपके साथ किया है, बहुत सारे बार-बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, इसलिए मुझे लगता है कि पच्चीस से तो ज़्यादा क्वेश्चन आपका करेक्ट होना ही चाहिए। दो तीन ऐसा क्वेश्चन होगा जहां पर आप पूरी तरीके से क्लीन बोल्ड हुए होंगे, जहां पर आपका रॉन्ग हुआ होगा आंसर या आप नहीं आता होगा आपको, ठीक है, बाकी तो सब आपको आता होगा। तो कमेंट करके ज़रूर आप बताएंगे कितना आपका स्कोर आया है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।